दोस्तों अकसार आपने देखा होगा कि एक स्कूटी जोती है उसका क्लच प्रॉपर वर्क करता है ठीक है कैसे करता है यह आज समझेंगे और क्लच के अंदर ही सबकुछ बूरा मतब कंप्लीटली इंफोर्वेंस होती है जैसे कि आपकी गाड़ी एकर वाइबरेशन कर रही ह यह भी जानते हैं तो मिलते हैं वीडियो में तो यह है हमारा क्लच कवर यह है स्कूटी सुजू की एकसे 125 CC की BS4 BS4 और BS6 के दोनों की क्लच की जो मतलब वो एक पफ़मेंस होती है दोनों की सेम होती है एक तरह से मैं कहले हूँ की एक proper mechanism ठीक है तो इस क्लच कवर को हमने खोल दिया है आठ रूमर के बोल्टों से क्लच कवर जो है लगा होता है इसको खोल दिया है अब यह हमारा क्लच सू के ऊपर का कवर जिसके अंदर क्लच सू चलते हैं आप नो साइद पता होगा जब गाड़ी में रेस देते हैं त पूर इंटरवल कर रहे हैं आप बाहर जा रहे हो तो इस गोटी के जरीए अपनी गाड़ी के क्लच को खोल सकते हो ठीक है इसका जो क्लच खुलेगा इंटी क्लॉक वाइस खुलेगा तो इसका इंटी क्लॉक वाइस खुलेगा तो इस कवर को हम बाहर निकाल देंगे यह हो जैसado अगर अपके गाड़ी में इसमें प्र पर जाता है आगर अगर आपके कलाड़ी में कलसू बार बार खराब हो रहे हैं तो भी आपके कलाड़ी में ये खराब हो जाता है अगर आपके गारी में जो गारी आप पानी में तो इसमें पानी पलि जाता है और ये प्रॉपर पर तरीके से वर्क भी करता है जिसके विज्गे वस्थ प्षाटी स्लिप होते हैं तो अभी सबसे पहले मी दिखाते हैं आपको आगे का प्रोसेस और यह अमारा देख रहे हूं कर इसकी लख अज्ग करते हो जो normal motorcycle होती हैं जिनमें गेर लगे हूं होते हैं उनमें किक सिलिप हो रही है या आपकी गाड़े में किक जाम से अटेश हो धये है और इसके डी होता है क्रेंक की जो am के शाफ्το तेज गुमती है। ये कोड़ी में मोटरसाइकल में ऍंग么 मारने हैं। मोटरासाइकल में डाल bridges करें। हर दक्रका मारने उस थी गाड़ी स्टार्ट हाती है। हमारे के राच की गाड़ी में जो किक की प्रॉब्म होती है जाम होने की वो बिल्कुल परफ्रेक्ट और ठीक हो जाएगी ठीक है तो इसके अंदर जितनी भी गंदगी आप देख रहे हो यह सब सफाई होगी और क्लीन नियुक्त के यह फिट होगी इसी तरीके से काम करता है कि का प्रोसेस नॉर्मीन हवा से होता पर स्कूर्टी के अंदर जा नहीं होता इसको की आएगी बें जो झाली देख रहे हो यह पंक्हे की अगाम करता है तो जो हब जोँग है अप्र ऐत पन्न करती है और हमारी काड़ी का पूरा का पूरा क्लेच वाला एरिया धंदा होता है इसके लवा और कोई रिजन नहीं होता है इसके दो-दो कूलिंग सिस्टम होते है एक तो होता है इस साइड एक होता है मैगनेट की साइड ठीक है अब आपको जब गाड़ी के सेल्फ मारते है तो हमारी गाड़ी में प्रॉपर इंजन स्टार्ट हो जाता करते हैं कलस्ट की गिस जाते हैं तो हमारी गाड़ी में प्रॉपर नहीं याएगा जैसे के आपको बटाया के कलच का टोरा होता है जाकर यह क्लस्ट को खुलते है और उसके बाद आपकी गाड़ी स्टार्ट होता है हम पीशे के बीच Óולब यह में लुए पेशे काड़ी का अलव भी गूमती है अब बात करता है इसके नीचे की पुली की यह थी किलच की बैल्ट इसके अंदर एक बेरिंग लगा होता है आपने साथ नोटिस किया होगका जब हमारी गाड़ी को चला के खीसते हैं तो हमारी गाड़ी बहुत तेज आवाज करती है, तो वो पैरिंग तूट जाने पर आवाज करती है, अगर आप मान के चलो, आपकी गाड़ी में कलच की साइड से कोई आवाज आ रही है, तो समझा, आपकी गाड़ी में 90% चांस होते हैं, आपकी गाड़ी में कलच की साइड काफी सारे लोग होते हैं वह इन्यन मेंदब ख्लिच के अंदर लोकल डाल देता है लोकल बैल्ट क्या करती है बंट यह और जो लेद बैल्ट जब रेप और इसमें ऐसे कोई दिक्कत आती नहीं है बड लोकल बैल्ट नो क्या होता है और local belt टूटने से आपकी गाड़ी के अंदर का जो engine का पुर्जा हो जाओ जा सारा टूटने के चाहसे से भी बढ़ जाते हैं तो इसका ध्यान दें और local belt ना डालें local belt डालने से आपका नुकसान है अब ये बुस है इसका और ये है clutch variator ये हमारा बुस है अगर एक जाएगा तो आपकी गाड़ी में पिक अप देखे और गड़ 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 आवा जारी हो फिर उठरी गाड़ी तो इसका मतलब होता है आपकी गाड़ी के variator में दिख्कातारी है ये होता है variator ये हर किसी स्कूटी के अंदर लगा होता है और ये जो roller इसके अंदर आप देख रहे हो अगर आपकी गाड़ी का रोलर जो है प्रॉपर टाइम पर साफ ना हो greasing ना हो cleaning ना हो तो आपकी आपकी गाड़ी पिक अप लेगी तो ये जो गूलिया इसमें देख रहे हो आप रूलर जीसे कहते है ये रूलर और ये वेरिटर इसका बहुत ज्यादा वहत पूर होता है ये सब चीजे जब भी आप इंजन का काम करवाते तो वेरिटर को अगर खराब है कटा हुआ है तो आपकी गाड़ी में प्रॉपर तरीके से जो एक पिक अप होता वो नहीं मिलेगा और उसके इलावा अगर ये रूलर लोकल डालोगों तो इसके इंदर क्या होता दो जोइंट होते है एक बीच वाला जोइंट लगा और एक वूपर वाला जोइंट वाइडिक लगा अगर आप लोकल डालोगों तो दोनों जोइंटों में से आप असमें प्ले आएगी और आपकी गाड़ी वाइब्रिसन की प्रॉब्म और ज्यादा बढ़ जाएगी सुरुआती दुनों में कुछ ऐसा होगा नहीं बर एक ऐसा टाइम आएगा जब आपकी काड़ी में ये दिक्क क्लिन करा रहे हो तो मैं क्लिइड कराना पड़ेगा क्योंकि जब रिकारी रोड पर चलती है तो क्लिश के बहुत जादा धुलमिट्टी बढ़ जाती है और दुरो exploring के पार को जितना भी दिरी दिरे काट देती है तो इसका आपना धयान देना है ठाभ है और ये जो आप सील देख रहे हो इसके अंदर एक क्रेंकakah को किल सील होती है और एक होताग पावर आती में पीछे का टायर प्रप पर तरीके से घूमता है, बूम करके घूमता है, अगर हमारी गाड़ी में गेडशाफ्ट का बैरिंग मताब खराब होगा जो ऐसे करके हिलेगी यह जाव्त, तो हमारी गाड़ी का फ्रफ Regardless, और अमारी गाड़ी, जैसे कि आप देगे원गें, पीछे शिंकल साफ्ट होता है, तो एक स्िंकल साफ्ट में जो सिंकल बैरिंग लगा होता है, अगर बैरिंग खराब होगा, कट गया होगा, तो इस shaft पे play आएगी और हमारी गाड़ी का wheel जो है jam होगा बहुत जादा मात्रा में जितनी भी गाड़ीयां होती है स्कूटियां होती है जो उनका clutch जो है dry होता है अगर हमारी गाड़ी के clutch के अंदर कोई seal खड़ा हो जाएगी तो इस प्रकार से oil बहना start हो जाएगा अगर यह oil जादा मात्रा में बहने अलग गया तो आपकी गाड़ी में फिर जो oil है वो clutch belt में जाएगा clutch sue में जाएगा और कलिवेरिटर में जाएगा और जिसकी विशन आपकी गाड़ी slip करेगी बहुत जादा तो यह वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना और एक बात और बता देता हूँ आपके साथ शेयर करता हूँ जो बहुत जादा ज़रूरी है आपके लिए यह जितना भी प्रोसेस होता है इन सभी प्रोसेस के अंदर बिल्कुल भी आपको पैट्रोल का इस्तमाल नहीं करना है अगर आप पैट्रोल का इस्तमाल करते हो चाहे सफाई में चाहे किसी भी चीज में तो आपका खुद का बहुत जादा नुकसान है क्योंकि बैल्ट जो नहीं गिया तो मुझे बड़ा दुख होगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में इंस्साग्राम पे फोलो को लेना थैंक यू सो मच बबाई टेक क्यार